हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shivani art classes में। और आज के इस वीडियो में भी हम देखने वाले हैं ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिस तरह से हम अपने हर वीडियो में ट्वेंटी क्वेश्चन करते हैं। तो आज रहेगा Part-11। आज कौन सा पार्ट रहेगा? तो आज रहेगा Part-11, कला प्रश्नोत्तरी Part-11 हम लोग देखेंगे। इसमें ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे और ये ट्वेंटी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले क्या करेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, जिससे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। इसके अलावा वीडियो को आपको शेयर करना है, सभी लोगों को वीडियो को शेयर करना है और कुछ भी नहीं करना होता आप लोगों को, केवल वीडियो को शेयर करने के लिए कहा जाता है। साथ ही अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और इसके पीछे जो भी पार्ट पहले दिए जा चुके हैं उसका प्लेलिस्ट आपको चैनल पे मिल जाएगा, वो आप देख सकते हैं। वहाँ से सभी पार्ट जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है वो वहाँ से देख सकते हैं। और चैनल पे और भी जो प्लेलिस्ट बनाई गई है वो सभी आपके लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो सभी प्लेलिस्ट आप क्लिक करके ज़रूर चेक कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, क्वेश्चन रहेगा पहला यहाँ पे, इस क्वेश्चन नंबर को आप लोग ध्यान नहीं दीजिएगा। पहला क्वेश्चन है ये आपका, सेरीग्राफ किसका तकनीकी नाम है? तो सेरीग्राफ किसका तकनीकी नाम है? Silk screen printing, woodcut printing, intaglio printing, lithograph. Serigraph किसका तकनीकी नाम है? सभी लोग आंसर करेंगे कमेंट सेक्शन में। सेरीग्राफ किसका तकनीकी नाम है? राइट आंसर होगा option A, silk screen printing. जिन्होंने ए ऑप्शन दिया है सभी का आंसर बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number two, question number रहेगा टू, किताब के पिछले सिरे मोटाई को कहा जाता है। किताब के पिछले सिरे मोटाई को क्या कहा जाता है? फोर एज, वॉल, स्टिचिंग या फिर स्पाइन। किताब के पिछले सिरे मोटाई को क्या कहा जाता है? Fore edge, wall, stitching, spine. इस समय आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन ही प्रैक्टिस करना चाहिए। जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और आंसर खुद लगाएंगे तो आपको पता चलेगा आपकी तैयारी किस तरह से चल रही है। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्पाइन। किताब के पिछले सिरे मोटाई को क्या कहा जाता है? स्पाइन। राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री हो जाएगा यहाँ पर आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री, विश्व फोटोग्राफी दिवस मनाया जाता है पाँच सितंबर, उन्नीस अगस्त, चौदह नवंबर या फिर सात दिसंबर। विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? पाँच सितंबर, उन्नीस अगस्त, चौदह नवंबर या फिर सात दिसंबर। क्वेश्चन नंबर है थ्री, विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उन्नीस अगस्त को विश्व फोटोग्राफी दिवस के रूप में मनाया जाता है। राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपका हो जाएगा फोर। अंग्रेजी भाषा के लगभग सभी अक्षर किस अक्षर लिपि से आए हैं? Latin, Roman, French, Swedish. अंग्रेजी भाषा के लगभग सभी अक्षर किस अक्षर लिपि से आए हुए हैं? तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए लैटिन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपका हो जाएगा फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव, कोई नाम, चिन्ह या अन्य तरीका जो किसी कंपनी को उसे प्रयोग करने का न्यायिक एकाधिकार प्रदान करता है उसे कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रेडमार्क, रजिस्ट्रेशन, ब्रांड, कंपनी। कोई नाम, चिन्ह या अन्य तरीका जो किसी कंपनी को उसे प्रयोग करने का न्यायिक एकाधिकार प्रदान करता है उसे क्या कहते हैं? ट्रेडमार्क, रजिस्ट्रेशन, ब्रांड या फिर कंपनी। सही उत्तर क्या होगा? राइट आंसर होगा यहाँ पर option A trademark. Right answer A. Next question देखेंगे। Question number six. Question number six, John Fender ने किसका आविष्कार किया? जॉन सैन फेंडर ने किसका आविष्कार किया? Intaglio printing, screen printing, lithography, letter press. सभी लोग आंसर देंगे। जॉन सैन फेंडर ने किसका आविष्कार किया था? राइट आंसर होगा option C lithography. Next question, question number seven देखेंगे। भारतवर्ष में प्रकाशित पहला अखबार है। भारतवर्ष में प्रकाशित पहला अखबार कौन सा है? Indian Express, Hindustan Times, the Hindu, Bengal Gazette. तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी बंगाल गजट। भारतवर्ष में प्रकाशित पहला अखबार होगा बंगाल गजट। राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। सेवन क्वेश्चन कराया जा चुका। क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। जंतर मंतर किसने बनवाया था? राजा जय सिंह, राजा सवाई सिंह, राजा मान सिंह, राजा माधव सिंह। जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया था? तो सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी राजा सवाई सिंह। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जंतर मंतर बनवाया राजा सवाई सिंह के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन होगा, राजस्थानी चित्रकला किस अवधि में विकसित हुई? उन्नीसवीं बीसवीं शताब्दी, सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी, ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी या फिर सोलहवीं शताब्दी। तो राजस्थानी चित्रकला किस अवधि में विकसित हुई? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर टेन है, राजस्थानी पेंटिंगों के पसंदीदा विषय थे। राजस्थानी पेंटिंगों के पसंदीदा विषय क्या थे? राम सीता, रावण मंदोदरी, राधा कृष्ण, अप्सराएं। राजस्थानी पेंटिंग जो बनती थी उसमें सबसे ज़्यादा पसंदीदा विषय होते थे राधा कृष्ण। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, पहाड़ी पेंटिंगें किस समय विकसित थीं? तो ऑप्शन ए है विलंबित सत्र से प्रारंभिक अठारहवीं शताब्दी, ऑप्शन बी है प्रारंभिक पंद्रह से विलंबित सत्रहवीं शताब्दी, ऑप्शन सी है विलंबित अठारह और प्रारंभिक उन्नीसवीं शताब्दी, ऑप्शन डी है प्रारंभिक अठारह और विलंबित उन्नीसवीं शताब्दी। तो पहाड़ी पेंटिंगें किस समय विकसित थी? आंसर करेंगे सभी लोग। चैनल पे जितने भी प्लेलिस्ट है आप उनको ज़रूर चेक कीजिएगा और कलाकारों की एक प्लेलिस्ट आपको मिलेगी, उसमें तो आपको सभी समकालीन कलाकार कराए गए हैं पूरे डिटेल में अच्छे से, तो उसको भी आप देख सकते हैं। साथ ही जितनी भी आपकी गुफाएं हैं उनकी प्लेलिस्ट अलग से है, गुफाओं की चित्रकला के नाम से। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, प्रारंभिक अठारह। पहाड़ी पेंटिंग किस समय विकसित थी? प्रारंभिक अठारह और विलंबित उन्नीसवीं शताब्दी। प्रारंभिक अठारह और विलंबित उन्नीसवीं शताब्दी। राइट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया? नई दिल्ली में स्थित जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया? राजा उम्मेद सिंह, राजा माधवराव, राजा सवाई सिंह, राजा पटियाला। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, राजा सवाई सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, राजस्थानी चित्रकला के चित्र हैं लघु चित्र है, पोथी चित्र है, वॉश चित्र है या फिर दीवाल चित्र है। तो राजस्थानी चित्रकला के चित्र किस प्रकार के हैं? लघु चित्र, पोथी चित्र, वॉश चित्र, दीवाल चित्र। राजस्थानी चित्रकला के जो चित्र है, राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, लघु चित्र। Right answer A. Next question देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, प्रसिद्ध वॉश पेंटिंग शैली कहाँ से विकसित हुई थी? प्रसिद्ध वॉश पेंटिंग शैली कहाँ से विकसित हुई? Lucknow school, Nalanda school, Bengal school या फिर दून स्कूल। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी, बंगाल स्कूल। ठीक है, प्रसिद्ध वॉश पेंटिंग शैली कहाँ से विकसित हुई थी? बंगाल स्कूल से। राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखेंगे, पाल शैली के चित्रों का प्रमुख विषय क्या है? बौद्ध, बारहमासा, रागमाला, श्रृंगार। पाल शैली के चित्रों का प्रमुख विषय क्या है? बौद्ध, बारहमासा, रागमाला या फिर श्रृंगार। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पाल शैली के चित्रों का प्रमुख विषय बौद्ध रहा है। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अपभ्रंश शैली के चित्रों का क्या विषय है? जैन, बौद्ध, ब्राह्मण, श्रृंगार। अपभ्रंश शैली के चित्रों का क्या विषय है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए जैन। पाल शैली में बौद्ध से रिलेटेड चित्र हैं और जैन शैली में सॉरी अपभ्रंश शैली के चित्रों का विषय रहा है जैन। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जैन लघु चित्रों का प्रमुख विषय क्या है? तीर्थकर और उनकी जीवनी, पशु पक्षी, शासक, मानव। जैन लघु चित्रों का प्रमुख विषय क्या है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए तीर्थकर और उनकी जीवनी। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एटीन, पहाड़ी चित्रों में किन रंगों का प्रयोग किया गया है? गहरे, हल्के, काले, सफेद। पहाड़ी चित्रों में किन रंगों का प्रयोग किया गया है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए गहरे। तो पहाड़ी चित्र जो है इसमें गहरे रंगों का प्रयोग किया गया है। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है नाइनटीन, बनीठनी का चित्र किस शैली में बना है? बनीठनी का चित्र जो है ये किस शैली में बना है? ऑप्शन इधर आपको मिल जाएंगे। बनीठनी का चित्र किस शैली में बना है? ऑप्शन देखेंगे, मुगल, कंपनी, राजस्थानी, अपभ्रंश। तो बनीठनी चित्र जो है ये राजस्थानी शैली में बना हुआ है। राइट आंसर होगा option C. Next question, question number twenty होगा, राग रागिनियों का अंकन किस शैली में सर्वाधिक हुआ है? और ये प्रश्न का उत्तर आप सभी को कमेंट सेक्शन में देना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर सभी को कमेंट सेक्शन में देना है। राग रागिनियों का अंकन किस शैली में हुआ है? पाल शैली में, कांगड़ा शैली में, मुगल शैली में या फिर राजस्थानी शैली में। तो आज के प्रश्न अच्छे लगे हों तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। और इसके पहले जितने भी पार्ट कला प्रश्नोत्तरी के कराए गए हैं उसकी प्लेलिस्ट आपको चैनल पर मिलेगी। जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है सभी प्रश्न देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसी तरह से हम रिवीजन करते रहेंगे। एग्जाम जब तक नहीं हो जाता क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहना है और साथ ही नए नए प्रश्नों को भी आगे और भी प्रश्न कराए जाएंगे चैनल पे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और जुड़े रहेंगे Shivani art classes से, लगातार तैयारी करते रहेंगे तो निश्चित रूप से सफल होंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए take care and bye bye.